बुलडोजर एक्शन के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया है और बुलडोजर की कार्रवाई पर फिलहाल रोक लगी हुई है। इसी सब मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ BJP के राज्यसभा सांसद Naresh Bansal मौजूद है। सर, बुलडोजर की कार्रवाई जिस तरह से कई प्रदेशों में चल रही है, सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाई हुई है और फैसले को भी सुरक्षित रख लिया है, किस तरह से देख रहे हैं आप?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट भारत की सर्वोच्च संवैधानिक संस्था है। जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आता है उस पर सब सरकारें उसका पालन करती हैं और जो अब सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है सरकारें उसका पालन कर रही हैं। पर सुप्रीम कोर्ट का ये निर्णय भी है कि जो अवैध निर्माण है उसको सरकारें हटा सकती हैं। ये बात अलग है कि सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि कोई और गाइडलाइन देंगे वो, तो जब गाइडलाइन आएगी तब आएगी। पर मुझे लगता है कि सरकारें जो भी दो प्रकार के निर्माण हटाए जाते हैं, एक जो अवैध निर्माण होते हैं और वो दूसरे जो डेवलपमेंट के बीच में आते हैं और उसको बाधित करते हैं और उसमें भी अधिकांश अवैध निर्माण होते हैं, उनको हटाने का मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से कोई ऐसा आदेश नहीं है कि वो न हटाए जाएं। हाँ, प्रक्रिया संबंधी कोई गाइडलाइन हो सकती है, पर सरकारें अवैध निर्माण को ही हटाती हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने सर ये भी टिप्पणी की है कि अवैध निर्माण जो है वो हिंदू भी कर सकता है, मुस्लिम भी कर सकता है, वो किसी भी धर्म से जुड़ा हो सकता है।
बिल्कुल, हमारा भी यही मानना है कि अपराधी का, अतिक्रमण करने वालों का, अवैध निर्माण करने वालों का कोई धर्म नहीं होता, वो किसी भी धर्म में से हो सकते हैं। इसलिए सरकार बिना कोई धर्म और जाति का विचार करते हुए सब पर कार्रवाई करती है।
लेकिन सर, आपकी सरकार पर, भारतीय जनता पार्टी पर लगातार विपक्षी पार्टियों ने यह आरोप लगाया है कि एक धर्म को टारगेट किया जाता है बुलडोजर एक्शन को लेकर, चाहे UTTAR Pradesh की बात हो या अलग-अलग प्रदेशों की बात करते हैं, तो टारगेट BJP एक धर्म को करती है।
नहीं, विपक्ष का ये आरोप पूर्णतः निराधार है और तुष्टिकरण के लिए घड़ियाली आंसू बहाने वाला है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन देवेंद्र के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।